Hello everyone, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने जीवन में, अपनी weight lossjourney में बहुत ही ज़्यादा व्यस्त होंगे। तो जो लोग भी हमारा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, हो सके तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे एंड शेयर कर दे। सो फ्रेंड, ये ब्लॉग संडे का है और संडे के दिन हमारे घर में सारे लोग लेट लेट से उठते हैं, तो सारे लोग सोए हुए हैं। तभी मैं सोची चलो उठकर आज गुनगुना पानी पी लेते हैं, थोड़ी बहुत एक्सरसाइज कर लेते हैं, वॉक कर लेते हैं, क्योंकि आज तो सारे लोग देर से उठेंगे और फिर जब देर से लोग उठते हैं ना तो फिर सारा काम देर देर से होता है। तो इसीलिए मैं सोची चलो आज दोपहर में ना करके सुबह में ही थोड़ा सा वॉक करते हैं। और थोड़ी थोड़ी अब गर्मी सी भी है, मतलब उतनी ठंडी नहीं रही, बिल्कुल भी नहीं, लेकिन सुबह में थोड़ी सी ठंडी लग रही थी तो मैं स्वेटर डाल ली थी और फिर वॉक करते करते लगने लगी है मुझे गर्मी, तो उसके बाद फिर मैं स्वेटर निकाल दी हूँ। और हमारे घर में थोड़ी सी ठंडी पड़ती भी है क्योंकि जामुन का पेड़ है ना, तो जिसके वजह से ना हमारा घर थोड़ा ठंडा रहता है, तो इसीलिए। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर कर लेते हैं वॉक। वॉक करने के बाद फिर पी लेते हैं चाय, क्योंकि मैं तो भाई चाय पीती हूँ गुड़ वाली। आप लोग जो पूछते हैं कि क्या आप चाय पीते थे गुड़ वाली, तो जी हाँ डियर, मैं तो हर एक वीडियो में बोलती हूँ कि मैं चाय नहीं छोड़ पाई थी। मैं शाम की चाय स्किप कर देती हूँ, शाम में मैं नहीं चाय पीती हूँ, लेकिन सुबह वाली पता नहीं क्यों मैं चाहे जितना भी कर लूँ मेरे से ना होता ही नहीं है। मतलब सबको जब मैं चाय देने लगती हूँ ना तो मेरा भी मन करने लगता है कि मैं भी थोड़ा सा चाय ले लूँ। तो इसी के लिए मैं एक ही टाइम लेती हूँ, सुबह में चाय, गुड़ वाली चाय मैं ले ही लेती हूँ। लेकिन आप सभी से मैं बोलूँगी कि अगर हो सके तो आप लोग ना ले चाय तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा आप सभी के लिए, क्योंकि वेट लॉस में चाय अच्छा नहीं होता है। हालांकि चाय ऐसे भी अच्छा नहीं होता है, लेकिन अगर आप लोग weight lossjourney में हैं तो कोशिश करें कि चाय ना पिएं, उसके जगह आप लेमन टी ले लें या फिर बहुत सारी चाय आती है जिसमें कि काली मिर्च, दालचीनी वगैरह डालकर पानी को अच्छे से बॉईल करके जो पीते हैं ना, जो कि आपकी बेली फैट के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। तो उस तरीके के चाय बनाकर आप ले लेंगे तो वो काफ़ी अच्छा लगेगा। तो चलिए फ्रेंड, बातों बातों में काम वगैरह भी हो रहा है और आज मैं सुबह सुबह ही घर का सारा काम कर ले रही हूँ, क्योंकि बच्चे घर में हैं तो फिर जल्दी नाश्ता वगैरह भी सब कुछ बनाना रहता है। तो मैं सोची चलो घर का काम ही निपटा लेते हैं, उसके बाद फिर नाश्ता वगैरह भी कर लेंगे। अभी मैं घर साफ़ कर रही हूँ तो बच्चों को भेज दी हूँ नहाने के लिए कि ये लोग तीनों नहा लेंगे। तो ये लोग नहा धोआ रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं। यहाँ पर मैं आ गई थी किचन में। किचन में मैं उन सभी की फेवरेट बना रही हूँ chawmin. Chawmin की रेसिपी मुझसे किसी ने कहा था कि दीदी आप कैसे बनाती हैं, आपका एकदम फ्रेश रहता है chawmin, लेकिन हम लोग जब भी बनाते हैं तो हमारा चिपक चिपक सा जाता है। तो डियर, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ, अगर आप इस तरीके से करेंगे ना तो आपका chawmin बिल्कुल कभी भी नहीं चिपकेगा। तो यहाँ पर देखिए गर्म पानी में मैं डाल दी थी चाव को, और आप ना सेवेंटी से एटी परसेंट ही सिर्फ आपको चाव को पकाना है, पूरा बिल्कुल भी नहीं पकाना है। अगर पूरा पक जाता है chawmin तभी जा कर के वो ना गीला गीला सा हो जाता है, लेकिन आप इसे अगर सेवेंटी परसेंट ही पकाएंगी ना तो ये बिल्कुल भी गीला नहीं होगा। उसके बाद आप इसे तुरंत ही ठंडे पानी में धो लीजिए। आप देख सकते हैं मैंने नल भी चालू कर रखा है और साथ के साथ chawmin को भी पानी में ही डाल रही हूँ। ऐसा करने से क्या होता है ना कि आपका chawmin बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अच्छे से इसे धुल लीजिए ठंडे पानी से, मतलब कि chawmin को बिल्कुल ठंडा कर लीजिए। ये भी कर सकते हैं आप। एक और चीज़ कर सकती हूँ, जब गर्म पानी में आप chawmin डाल रही थी ना तो उसी गर्म पानी में आप तेल भी डाल सकते हैं, तो उससे भी ना chawmin नहीं चिपकता है। लेकिन मेरे ख्याल से ना ये सबसे बेस्ट उपाय है, इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो आप चाहें तो इस तरीके से बनाकर एक बार ट्राई करें। तो चलिए chawmin तो उस तरीके से करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अब बनाने की बारी आती है तो chawmin तो भाई बहुत सारी वेजिटेबल के साथ ही बनती है, लेकिन आज हमारे घर में कुछ भी नहीं था। शिमला मिर्च वगैरह हमेशा रहती है, लेकिन आज नहीं थी। और पत्ता गोभी तो बहुत कम मेरे घर में आती है मेरे वजह से ही, तो मैं सिर्फ सोयाबीन डालकर ही बना रही हूँ। तो यहाँ पर गरम कर ली थी कढ़ाई, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दी थी। उसके बाद मैंने सोयाबीन को उबाल कर पानी में रखा था छोटे-छोटे पीसेस करके, तो उसे मैं कर ले रही हूँ अच्छे से फ्राई। फ्राई जैसे ही हो गया था तो उसमें मैं डाल दी थी सोया सॉस। सोया सॉस डालने के बाद उसमें डाल दी हूँ थोड़ा सा नमक। इन सभी को डालकर मिला ली हूँ। उसके बाद इसे निकाल ली हूँ। अब इसी कढ़ाई में डाल देंगे फिर से तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो यहाँ पर मैं थोड़ा दो मीडियम साइज़ का प्याज था उसी को ले ली हूँ, साथ ही हरी मिर्ची भी ले ली हूँ। ज़्यादा तीखा नहीं बनाती हूँ क्योंकि बच्चे खाते हैं ना, लेकिन फिर भी दो मिर्ची में ही ना ये मिर्ची बहुत ज़्यादा तीखी थी, तो ये तीखा बहुत ज़्यादा हो गया था, बच्चे बोल रहे थे मुझे। तो जैसे ही मेरा प्याज फिफ्टी परसेंट हो गया था ना, उसके बाद यहाँ पर मैं डाल दी हूँ चाव को। फिफ्टी परसेंट इसलिए कि अभी चाव में ना बहुत सारा चीज़ मैं डालूँगी ना, तब तक मेरा ना प्याज अच्छे से पक जाएगा, इसीलिए। जैसे ही चाव डाल दी थी उसके बाद मैं डाल दी हूँ सोया सॉस, सोयाबीन, उसके बाद फिर मैगी मसाला। मैगी मसाला जैसे ही हो गया उसके बाद यहाँ पर मैं डाल दी हूँ टमाटो केचप। टमाटो केचप डालने के बाद नमक स्वाद अनुसार मैं डाल दी हूँ। उसके बाद फिर डाल दी हूँ यहाँ पर शेजवान चटनी। शेजवान चटनी डालने से भी चाव का फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। उसके बाद कसूरी मेथी पत्ता। उसके बाद मैंने हमारे ही मार्केट झरिया में देखा था, एक सीक्रेट था गोलकी का, काली मिर्च का, वो कूट करना थोड़ा सा डाले थे ना, उसके बाद तो ना चाव का स्वाद और भी अच्छा आता है। तो तब से ही मैं डालने लगी हूँ इसमें, chawmin में काली मिर्च को भी कूट कर डालने लगी हूँ। उसके बाद सभी को डालने के बाद यहाँ पर फिर अब करने लगेंगे मिक्स। ऐसे ही धीरे धीरे आप मिक्स करिएगा, देखिएगा आपका चाव बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। आप देख सकते हैं मेरा चाव कितना अच्छा बना है ना। और इसके साथ आप अगर फ्रेश सब्जियों का यूज़ करेंगे ना तब तो और अच्छा लगेगा।
और जितना मैं एक बार में बनाई हूँ, आप चाहें तो इसे दो बार में बनाएं और अच्छे से बन जाएगा, लेकिन मैं बना लेती हूँ हमेशा एक ही बार में, तो इसीलिए मैं बना ले रही हूँ क्योंकि मैं हैंडल कर पाती हूँ इसीलिए। लेकिन जो लोग फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो आप इतना एक बार में ना बनाएं, आधा आधा करके बनाएं तो देखिएगा आपका चाव बहुत और भी अच्छा होगा, जैसे कि मेरा बना है ना उसी तरीके से। तो भाई
तो यहाँ हमारा चाउमीन बनकर हो गया है रेडी और मैं करती हूँ डाइट। वेट कम करने की कोशिश हमेशा करते रहती हूँ, लेकिन बच्चे कहाँ मानने वाले हैं, वो लोग तो इस चीज़ को नहीं मानते हैं। तो उन्हें वीक में एक बार इस तरीके का कुछ चाहिए ही होता है। तो ये चीज़ तो हमेशा सैटरडे के दिन होती है क्योंकि वो लोग स्कूल में ले जाते हैं, लेकिन इस बार सैटरडे के दिन स्कूल में थी छुट्टी, जिसके वजह से ये लोग संडे के सुबह में नाश्ते में यही खा रहे हैं। तो जब तक मेरा चाव बन रहा था तब तक तीनों लोग नहा धोकर पूजा पाठ कर कर हो गए हैं रेडी। तो सबसे पहले दोनों बच्चों को दे देते हैं, जो भी आपको डालना हो सोया सॉस, प्याज वगैरह, उन सभी को डालकर आप उन्हें दे सकते हैं। तो तीनों लोग खा रहे थे। तो मेरा तो घर का सारा काम हो गया था, बस थोड़ा सा था इन बॉटल वगैरह को धुलना था मुझे। दो से तीन दिन के अंदर मैं हैंड वॉश से धोती हूँ, सर्फ से नहीं धोती हूँ क्योंकि सर्फ से धोने से ना बॉटल महकने लगता है, इसीलिए मैं हैंड वॉश से धोती हूँ ताकि सर्फ का बिल्कुल भी स्मेल नहीं आए। हालांकि प्लास्टिक का बॉटल नहीं यूज़ करना चाहिए, लेकिन अभी मैं नहीं ले पाई हूँ स्टील वाला, तो इसीलिए इसे ही यूज़ कर रही हूँ। लेकिन जितना हो सकता है उसे मैं साफ़ रखने की कोशिश करती हूँ और हर छः महीने मैं इसे चेंज कर देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरा बॉटल वगैरह अच्छे से धुल गया है।
Hello everyone, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने जीवन में अपनी weight lossjourney में बहुत ही ज़्यादा व्यस्त होंगे। जो लोग भी हमारा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, हो सके तो हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे एंड शेयर कर दे। सो फ्रेंड, आप सभी की weightlosejourney कैसे चल रही है वो भी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। सो, नहाना वहाना हो गया है, नाश्ता पानी सब कुछ हो गया है। अभी मैं आ गई हूँ किचन में। तो किचन में भाई हमारा दाल चावल बन गया है। यहाँ पर मैं बेसन को भून कर रखी हूँ क्योंकि अभी मुझे बनाना है हमारे हस्बैंड जी की फेवरेट सोयाबीन कबाब। वैसे संडे के दिन तो हमारे घर में कुछ ना कुछ स्पेशल बनता ही है, लेकिन आज नहीं कुछ भी बना है, यानी कि नॉनवेज नहीं और कुछ भी नहीं, क्योंकि रात में ही मैं बनाई थी मटर पनीर, तो थोड़ा सा हैवी हैवी सा हो गया था ना मटर पनीर रोटी, तो इसीलिए सिंपल एकदम साधारण सा खाना। तो हमारी एक प्यारी सी फ्रेंड ने कहा था कि दीदी आलू की भुजिया आप कैसे बनाते हो मुझे बताइएगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल है, आलू की भुजिया तो डियर बहुत ही सिंपल है, लेकिन फिर भी चलिए कमेंट आया है तो वो भी मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ कि आलू की भुजिया मैं अक्सर कैसे बनाती हूँ। हालांकि हमारे घर में बहुत तरीके से बनती है आलू की भुजिया, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बनती है और सबसे ज़्यादा जो सभी को पसंद है वही वाली मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए यहाँ पर
कढ़ाई हो रही है गर्म, अभी मैं इसी में बेसन को भी फ्राई की थी और इसी में अब बनाती हूँ आलू की भुजिया। सो फ्रेंड, आलू की भुजिया बनाने के लिए सबसे पहले मैं डाल दी हूँ तेल। जैसे ही तेल गर्म हो गया था तो उसमें मैं डाल दी हूँ हरी दो मिर्चें। कढ़ाई आपकी भुजिया बनाने के लिए बहुत अच्छे से गर्म होनी चाहिए, क्योंकि अगर वो गर्म नहीं हुई ना तो फिर आलू जो है ना आपके कढ़ाई में चिपकने लगेगा। तो इसीलिए आपकी कढ़ाई अच्छे से गर्म होनी चाहिए। तो भुजिया को डाल दिए हैं। यहाँ पर मैं आलू के साथ प्याज भी कट कर ली थी, क्योंकि हम लोग आलू प्याज वाली ही भुजिया को बनाते हैं। इस तरीके का भुजिया हमारे घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो जैसे ही जो पानी था ना, जो कढ़ाई में थोड़ा बहुत पानी था वो सूख गया है। जब तक वो सूखता नहीं है ना तब तक आप भुजिया को कभी भी ढके नहीं, क्योंकि अगर ढक देंगे ना तो फिर वो भुजिया ना पूरा पक जाएगा और जो उसमें कलर आता है ना, रेड सा कलर आता है, वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो इसीलिए पहले उस पानी को सुखा ले, उसके बाद फिर डाल दे हल्दी और नमक, इन सभी को डालकर चला ले और उसके बाद फिर आप गैस को सिम कर दें और फिर ढक ढक कर भुजिया को भुजे। ये बहुत ही अच्छे से भुन जाएगा। तो आप देख सकते हैं उसी तरीके से मैं यहाँ पर भुन रही थी। तो यहाँ पर मेरा ना आधा भुजिया अच्छे से भुन गया है। और आप सभी को मैं दिखाना भूल गई थी कि मैं सुबह के नाश्ते में क्या खाई थी। तो सबसे पहले तो मैं नींबू खाई थी डियर, उसके बाद फिर मैं भी चाउमीन थोड़ा सा लेकर खाई थी, क्योंकि डायरेक्ट मैं नाश्ते में चाउमीन नहीं खाई। मुझे लगा, ऐसे लगता है जब भी मुझे इस तरीके का कुछ खाना रहता है ना तो मैं इसी तरीके से खाती हूँ। पहले हेल्दी सा कुछ खा कर उसके बाद ही कुछ खाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारा बिल्कुल अच्छे वाला भुजिया हो गया है बनकर तैयार। आप भुजिया को हमेशा गर्म गर्म ही खाएं, वो ज़्यादा स्वाद लगता है। तो भुजिया भी बन गया था, उसी में थोड़ा बहुत तेल था, हालांकि तेल तो कुछ भी नहीं था, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मैं तेल डालकर कड़ी पत्ता सरसों डालकर उसे कर ली थी। दाल को भी कर ली थी मैं फ्राई, यानी कि छौंका लगा दी थी। छौंका वगैरह लगाने के बाद खाने का भी टाइम हो गया है। तो यहाँ पर मैं एक दिन पहले ही कबाब बना कर रखी थी ना, आप सभी के साथ शेयर भी की थी, तो उसका बैटर रखा हुआ ही था वो, तो उस उसे मैं अभी उसकी टिकिया बना ले रही हूँ। और यहाँ पर हम तीनों का भी खाना लग गया है, बेटा मेरा खा चुका है, इसीलिए यहाँ पर हम तीनों का खाना है। तो चले आइए आप लोग भी खा लीजिए हमारे साथ गर्मा गर्म खाना। बहुत ही हेल्दी सा खाना और टेस्टी सा खाना है। और जो लोग हमें कमेंट कर रहे हैं कि दीदी हमसे नहीं हो पा रहा है, दोबारा स्टार्ट करना चाहते हैं, तो डियर आप सभी को मैं बोलूँगी कि आप जब भी खाना खाने बैठते हैं 32 बार वाली वीडियोस को लगाकर आप बैठे, यकीन मानिए फिर से आपको आदत पड़ जाएगी। और जो लोग फर्स्ट टाइम करना चाहते हैं वो लोग भी ऐसा ही करेंगे तो उनकी भी आदत पड़ जाएगी, क्योंकि जो 32 बार वाला वीडियो होता है ना उसमें मतलब आप समझ जाओ कि 80% 32 बार के बारे में ही बातें हुआ करती हैं। तो जिसके वजह से ना आपको ध्यान में रहेगा कि हम जो भी खा रहे हैं हमें अच्छे से च्यू करके थोड़ा सा लेना है और अच्छे से चीव करके खाना है, बत्तीस बार चीव करके खाना है, तो उससे ही आपको आदत लग जाएगी। मैंने भी इसी तरीके से अपनी आदत लगाई थी डियर, तो इसीलिए आप सभी को भी मैं बोल रही हूँ इसी तरीके से आदत लगा लीजिए। तो सो फ्रेंड, अभी रात का टाइम हो रहा था, रात में मैं बनाई थी तहरी, तो बच्चे यही खा रहे हैं। और यहाँ पर मेरी बेटी को आज सूझा है मेरे हाथों में नेल पेंट लगाने का। पहले मैं नहीं लगाने देती थी ना, आजकल लगाने दे देती हूँ। तो चलो, मैं भी दो दिन से सोच रही थी लगाऊं लगाऊं, लेकिन नहीं लगा पा रही थी, तो ये लगा दे रही है तो अच्छी बात है। चलो, तो आज का ब्लॉग डियर यहीं तक रहने देते हैं। आज का ब्लॉग आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं, बाय बाय।